आज हम बनाने वाले हैं और बहुत ही अच्छी सी बिल्कुल रूई जैसी सोफ्ट एस्पंजी अगर आप इस ट्रीक से बनाएंगे और टिप्स बाइटिप्स आप अगर फॉलो करेंगे तो आपको बिल्कुल रूई की तरह सोफ्टी आपकी दाई वल्ले बनके रेटी होंग करते चलिए वीडियो की स्टैट करते हैं अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करें दही बनाने के लिए मैंने औरीट की दाल रात बर विगो करके रखी हूं और अभी मैं इसे पाने निकाल करके इसे एक जार में र बड़ा सा बॉल में निकालेंगे बड़ा सा बॉल में निकालने का रिजन यह है क्योंकि इसे मिक्स करने में आसानी होगी बहुत ही एजी होगी इसलिए और इसी तरह हम सारे पीस लेंगे तो देखिए मैंने बड़ा सा बॉल में निकाली हूं इसमें मैं डाली हूं हाप ट किखी आएगी हलागे ये कासमेडी लाल मिर्च है एक टीसपून डाले सिसमें 1 जीरा और यह पूजी हुई जीरा है अब गोटा जीरा को भूज करके डाले इसकी टेस्ट अच्छी आती है और इसमें 1 ब्स नमक और बस mix कर लेंगे इसे इसमें अब कुछ नहीं डालना है इसमें सोटा वगेरा हम कुछ नहीं डालेंगे और हम आपको दिखाएंगे कितनी स्पंची और कितनी सौप्ती बनेगी और इसे हम एक ही डिरेक्शिन में इसे गुमाएंगे दोनों साइट से नहीं करेंगे इधर न और आफ हमेसा घर में बना करके किसी भी में किसी वी तहषáng को य। इसमें आयआ बना करके इन्ज़वाइय कर सकते हैं इसे हम कैसे मतलब कि समझेंगे जो यह अच्छे से हो गई है मिक्स हो गई है या नहीं तो इसे हमने एक गिलास में पानी लिए हूँ आप देख सकते हैं मैंने काच की गिलास लिए हूँ ताकि आपको नीचे से उपर तक दिखाई दें आइसे मैंने छोटी से एक बॉल डाले हूँ तो यह नीचे नहीं गिया है मतलब उपड़ी यह तैर रहा है इसके मतलब यह परफेक्ट अच्छे से यह रेडी हो गई दैवल्ला बनने के लिए तो देखिए इस तरह से और हम निकाल लेंगे और इसे हम कम से कम 5-7 मिनट के लिए इसे रख देंगे रेश्ट पर इ इस तरह से मैंने पहले चलाई थी एक ही डिरेक्शन में इसी तरह मुझे चलाना है और साथ में हाथ में पानी लगाती जाएंगे और छोटी-छोटी सी एक बॉल लेंगे आप अपने हिसाब से बड़े या छोटे बल्ले बना सकते हैं तो देखिए इस तरह से मैं ऑईल में खुश से ये इतनी फूल जाती है ये खुदी पलटना सुरू कर देते हैं तो तेल काफी गर्म है इतनी भी गर्म नहीं है ताके रखे और लाल हो जाएं फिर भी गर्म होनी चाहिए और सारे वल्ला को रख देंगे इस तरह से एक सैड़ अच्छे से पकने देंगे हल्की सी गॉल्डन हुने देंगे इस से पूरी तरह से गॉल्डन नहीं करना है और रल्की अल्की से तेल लेंगे और इस तरह से भले ने को डालेंगे हल्का असर टच करने से ही ये पलट जाएंगे अब देखेंगे श्रीप history पिसकी जगह मिलनी चाहिए अगर आपकी कराही छोटी है तो आपकाम डाले बड़े हैं तो बहुत जादा ही भी डाल सकते हैं इसमें बहुत ही जादा हो गई है यह फूल करके तो आपस में इसका जगह नहीं मिल रहा है तो मुझे थोड़ी से इसको सपोर्ट देना पर रहा है तो य इतनी अच्छी सी कलर आ गई है काफी कलर सुनहरी सी कलर है और इसे हम एक एक करके निकाल लेंगे फिलेम मैंने लो करके रखी हूँ क्यूंकि तेल काफी हीट हो जाएगी तो मैं दूसरा वाला दाई वाला डालोंगी तो वह काफी क्रिस्पी कुर्कुरी उपर से बन जाए तो देखिए मैं इस तरह से रख रहे हूं कि तेल काफी ठंडी होने चाहिए अगर ज्यादा गरम होगी तो उपर से लाल हो जाएगे कलर अच्छी आ जाएगी नीचे से कची ही रहेगी इसलिए हम तेल को ज्यादा हीट नहीं करेंगे और ज्यादा ठंडा भी नहीं होनी च जाते हैं और तेल आप इसमें ज्यादा दीजिए ताकि इसमें भले अच्छे से अपने आप फूल करके गेंद के जैसे बन जाएंगे अगर आप कम तेल में बनाएंगे तो आपको भले फूलेंगे नहीं तो यह बड़ा बहुत ही अच्छे से फूल गये हैं आप देख सकत में बना करें द कर लिएगories में हैं आफ यह साफ़ी स्वट्टी उपटी स्पास्जी बन करके रेडी हो गई हैं तो हम सब आपको दिखाएंगे सारी मैंने बना कर रेडी कर लिए एक इसमें डालेंगे एक चम्मच नमगfeldימu रिज़ में थोड़ी सी नमकिन हो जाएगी कि नोची पानी कि युवर्ण दालेंगे इसमें थोड़ी सी चे डाइगी तो देखिए कितनी सोप्ती कितनी इस सबसंछे है uniqu आप ज़रूर बनाएगा है कि इस दू-30 जगा है कि सबस् край कर लेंगे इसे मैगी खाने वाली चौमिंग खाने वाली एक स्पून है देख सकते हैं काटे वाली इस तरह से करेंगे और पानी में डालते जाएंगे हाँ भल्ले ठंडा नहीं होना चाहिए गरम गरम ही भल्ले है और इसी तरह हम डालते जाएंगे क्योंकि अभी मैंने निकाली हूँ यह बढ़े हो जाते साइज में पानी में और अंदर तक इसे फूल जाते हैं इससे काफी सौप्टी से स्पंची सी खाने में बहुत मज़े आती है अब पांच मिनट हो गई है सर्फ कर लेते हैं एक इस तरह से निकालेंगे ज्यादा देर नहीं रखना पानी में ज्यादा से ज्यादा दस मिनट तक रखेंगे और इसे निकाल लेंगे अगर छोड़ देंगे ज्यादा देर तो इस सारे के सारे भले पानी में ही तूट जाएंगे तो अभी हम आपके साथ सर्फ करने के लिए हम पानी से ही निकाल रहे हैं और आपके साथ सर्फ कर रहे हैं इस तरह से लेंगे और दही मैंने रखी हूँ साइट में आप देख सकते हैं तो मैं मीठी वाली बना रही हूँ इसमें मैं चीनी एट करूँगी एक तिम्स करें मैं चेनियेट कर रही हूं और इसे मिक्स कर लेंगे आपकी घर में कोई भी गेज्ट है ने मेहमान आया तो अफटा फटट बनाएए दही वना और हर किसी को पसंद आते हैं यह दही वना और यह दही वरा केसे बहत फीत बहुत ही गवरे बहुत vehicle कि जितने भी वरा है वो cover हो जाएंगे तो आप किसी भी location किसी भी function पे आप इसे enjoy कर सकते हैं बना सकते हैं और अपनी family के साथ दोस्तों के साथ किसी भी मौका पे बाड़े पाटी हो या फिर घर कर कोई भी function हो आप बनाए और enjoy करें और इसी के साथ मैं क्या-क्या ली हूँ इ इमली की चटनी है और कुछ ऑफ सेव अब यह इमली की चटनी मैंने बना करके पहले से रखी हूं और इसकी वीडियो अगर आप कुछ चाहिए तो आप मेरे चानल पे जा सकते हैं यह वीडियो मैंने तो मज़ा ही नहीं आता है और ये उपर से गायने सिंग के लिए सेयो ये बारी की वाली सेयो आती है हर दुकान में नौर्मली मिल जाती है पांच छे दस में पैखिड देती है वही वाली ये सेयो है और हलकी सी कास्मेरी लाल मिर्च में उपर से डाल ले हूं ताकि इसकी और यह देखिए है ना बहुत ही यम्मी और बन के रेडी हो गई है आप से भी के साथ देखिए कितनी अच्छी सी दैवले बन के रेडी हो गई है काफी स्पंची सौप्टी सी तो यह हरी चटनी और इमली के चटनी के साथ सर्कीज यह आपको बहुत ही मज़ी कि लेगी और बहुत ही टेस्टी बनी है आप खुद देख सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं वीडियो कैसी लेगी प्लीज कॉमेंट करके बताएं उमीद यह रेसिपी आप सभी को पसंद ही होगी तो पसंद आए तो प्लीज वीडियो का लाइक कर ले चाहिए सब्सक्राइब कर ले अला आपीस